पार्ट 14 की शुरुआत में ये दोनों लव बर्ड्स अपना रोमांस कर रहे थे कि आ जाते हैं लूजी के डैड वहाँ पर। अब दोनों का हालत ख़राब, बेचारा लिनन अब तो गया। उसके डैड भी शॉक्ड की हो क्या रहा है। वो तो अच्छे से लिनन का क्लास लगा रहे होते हैं। पहले दोनों टेबल पर बैठ करके शांति से बात करते हैं, लिनन का नाम पता वो पूछते हैं और फिर पूछते हैं कि आखिर तुम यहाँ पे कर क्या रहे हो। लिनन बोलते हैं कि वो ऑफिस के काम से ड्रामा का रिहर्सल करने के लिए यहाँ पे सिर्फ दो दिन के लिए आया और वो निकलने ही वाला है। लेकिन उसके डैड इतनी आसानी से तो उसे जाने देने वाले थे नहीं। वो कहते कोई बात नहीं, आज रात मैं तुम्हारे साथ सो लूँगा, तुम रुक जाओ, अब मत जाओ, अब दो दिन का तुम काम है तो कर ही के जाओ। अब बेचारा लिनन तो फंस गया, कुछ कह भी नहीं सकता था और उसके डैड लूजी को बीच में बोलने भी नहीं दे रहे थे, तो उसे रुकना ही पड़ता है। लूजी काफ़ी कामली इस मैटर को संभालने की कोशिश कर रही थी कि हम दोनों रिलेशनशिप में बहुत सीरियस है, लेकिन डोंट वरी डैड, हमारे बीच कुछ हुआ नहीं है। बट पेरेंट तो पेरेंट है ना, वो तो सब जान ही जाते हैं। बेचारी लूजी। रात में लूजी को लग रहा था कि उसके डैड तो लिनन का अच्छा खासा क्लास ले रहे होंगे। वो चोरी छिपे डरते डरते अपने डैड के रूम के बाहर जाकर के बात सुनती है तो वो तो लिनन से पूरा मस्ती में बात किए जा रहे थे और उसके कॉलेज वॉलेज के बारे में पूछ रहे थे। अगली मॉर्निंग एक अच्छी बच्ची की तरह लूजी सबके लिए ब्रेकफास्ट बना करके रखी थी अपने डैड को पटाने के लिए। उसके डैड तो पूरा इमोशनल हो जाते हैं कि क्या बात है, इतने साल में पहली बार तुमने ब्रेकफास्ट बनाया है। और बिल्कुल भी सिंसियर डैड की तरह वो लेनन से पूछते हैं, ओए पहले तुम ये बताओ तुमको खाने में क्या क्या बनाना आता है, अब मैं तुम्हें अपनी बेटी दूंगा तो मैगी खा के तो नहीं रहेगी ना। लेकिन बेचारा डरते डरते दो तीन डिश का नाम बताता है और बोलता है कि वो जल्दी ही सीख लेगा। हमारे इंडिया में क्या होता है, लड़कियों से ये क्वेश्चन किया जाता है। सच में यार ये काफ़ी फ़नी था जब लूजी के डैड ने लेनन से ये चीज़ पूछा। क्या आपके साइड भी कभी ऐसा हुआ है क्या, किसी ने लड़कों को खाना बनाना सीखना बोला है क्या? खैर आगे बढ़ते हैं। अगले सीन में लेनन और लूजी दोनों अपना नया ऑफिस सेटअप करने के लिए गए थे। वहाँ पर ऑफिस लूजी को काफ़ी पसंद आता है। वो दोनों डिसाइड करते हैं कि फाइनली यही स्टूडियो वो लोग रेंट करेंगे और जल्दी ही अपना सारा स्टूडियो सेट करेंगे। अगले सीन में लूजी के डैड जो है लिनन का क्लास लगाने के लिए वो उसके भाई ज्योतियान को कॉल करते हैं और बोलते हैं कि रात में प्लान में शामिल होने के लिए आ जाना। उनका प्लान था कि वो लिनन को पहले बहुत ज़्यादा ड्रंक करेंगे और फिर उसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछेंगे जिस वजह से वो सब सच सच बोलेगा। लेकिन ज्योतियान ठहरा ढक्कन और वो सारे प्लान को बिल्कुल उलट पुलट कर देता है और लिनन के साथ साथ उसके डैड को भी बहुत ज़्यादा ड्रिंक करना पड़ता है। बेचारे का प्लान ही पूरा फेल हो जाता है और साथ में ज्योतियान को भी काफ़ी ज़्यादा ड्रिंक करना पड़ता है। वो बेचारा नशे में लुढ़कते पुढ़कते जैसे तैसे अपने कॉफ़ी शॉप पहुंचता है और कॉफ़ी बनाने की कोशिश कर रहा होता है। उसी समय मिलने के लिए उसे जीजी वहाँ पर आती है। जब उसे पता चलता है कि ये इतना नशे में है तो बोलती है कि तुम बैठो, मैं तुम्हारे लिए कॉफ़ी बना दे रही हूँ। लेकिन उसे कॉफ़ी बनाना तो आता नहीं था, तो ज्योतियान उसका हेल्प करने लगता है। हेल्प करने के चक्कर में दोनों काफ़ी करीब आ जाते हैं।
कॉफ़ी बन तो जाती है, लेकिन दोनों के बीच का रोमांस नहीं स्टार्ट हुआ था। कॉफ़ी स्मेल करने के चक्कर में ज्योतियान और जीजी दोनों के बीच में किस हो जाता है। जीजी भी वहाँ पे नर्वस हो जाती है और वहाँ से खिसक लेती है। अब ज्योतियान बेचारा सोचने लगता है, ओ गॉड, मैंने तो कांड ही कर दिया। इधर जब लूजी घर आती है तो देखती है कि एक साइड लिनन बेहोश पड़ा और एक साइड उसके डैड सो रहे। वो जैसे तैसे उठा करके अपने डैड को उसके रूम में लेकर के जाती है और फिर वापस आकर के लिनन का ख्याल रख रही होती है। बेचारा लिनन काफ़ी नशे में था और वह नशे में भी लूजी के डैड को पटाने का ही बात कर रहा था कि डोंट वरी अंकल, मैं आपकी बेटी का पूरा पूरा ख्याल रखूँगा। अगली सुबह जब लिनन की नींद खुलती है तो वो खुद को लूजी के रूम में पाता है। अब लूजी को तो उसे छेड़ने का मौका मिल गया था। लिनन पूरा परेशान, ओ माय गॉड, मैं रात में तुम्हारे कमरे में कब आया, अब तो तुम्हारे डैड मुझे छोड़ने नहीं वाले यार, मैंने पूरा रायता फैला दिया। लूसी उसे शुरू में तो छेड़ती है, लेकिन फिर बाद में उसे जल्दी ही गुड न्यूज़ देती है कि एक्चुअल में उसके डैड जो हैं दोनों के साथ रहने के लिए मान जाते हैं। फाइनली लिनन को थोड़ा सा रिलैक्स फील होता है कि उसका मेहनत रंग लाया। अगली मॉर्निंग जब ज्योतियान और जीजी लाइब्रेरी में मिलते हैं तो दोनों काफ़ी ज़्यादा नर्वस थे। वैसे भी फर्स्ट किस के बाद तो नर्वसनेस ऑब्वियस सी बात है। ज्योतियान जीजी को कहता है कि एक्चुअल में मैंने तुम्हारे लिए कुछ फ्यूचर प्लानिंग की है, मुझे तुम्हारी आवाज़ बहुत पसंद है ना, तो मैंने एक नया एप्लीकेशन जो है डेवलप किया है जिस पे कि तुम्हारी वॉइस रहेगी और पूरी दुनिया उस वॉइस को सुन पाएगी। जीजी को भी ये प्लान काफ़ी अच्छा लगता है, लेकिन उससे पहले वो उससे कहती है कि पहले तुम मुझे सच सच बताओ कि तुम मुझे पसंद करते हो या नहीं। अब ज्योतियान इस चीज़ को एक्सेप्ट कर नहीं रहा था, हालांकि रात भर उसने ये बात बोलने का प्रैक्टिस किया था। तो जीजी ही इनिशिएट करती है, वो पहले उसे किस करती है, इसके बाद ज्योतियान उसे बोलता है कि हाँ मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। खैर इनकी लव स्टोरी तो यहाँ से शुरू होती है। अगले सीन में लिनन और लूजी जब अपने ऑफिस से घर लौटते हैं तो उसके डैड घर नहीं आए थे। थोड़ी देर तक तो सब कुछ नॉर्मल था। लूजी कॉल वॉल करती है तो उसके डैड का फ़ोन नहीं लगता है। अब काफ़ी देर बीतने के बाद वो लोग पूरा परेशान हो जाते हैं, उसके डैड के रूम को ढूंढने लगते हैं। वहाँ पर उन्हें एक लेटर मिलता है जिसमें कि उसके डैड को जॉब से निकाल दिया गया था और उसके डैड ने ये बात लूजी को अभी तक नहीं बताई थी। लेनन को एक हॉस्पिटल का ट्रीटमेंट का बिल मिलता है जिसमें कि लूजी के डैड का अल्जाइमर का ट्रीटमेंट चल रहा था और वो चीज़ें भूलने लगे थे और इसीलिए अभी तक वो घर नहीं आए थे। थोड़ी देर बाद पुलिस स्टेशन से कॉल आता है कि उसके डैड वहाँ पर हैं, आकर के ले जाने के लिए। लूजी जाती है और अपने डैड को वापस लेकर के आती है। उसके डैड की तबीयत पहले से काफ़ी बुरी हो चुकी थी, वो काफ़ी चीज़ें भूल गए थे और लूजी को बस थोड़े थोड़े से उनके बचपन की चीज़ें याद थी। लूजी काफ़ी हिम्मत करके अपने डैड को संभालती है। वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो गई थी, लेकिन उसे नॉर्मल ही बिहेव करना था। वो लोग डैड को रूम में लेकर के जाते हैं। लूजी काफ़ी ज़्यादा टेंशन में थी, लिनन उसे संभाल रहा था। लूजी अपने डैड का ख्याल रख रही थी। लिनन सोचता है कि अब ऑफिस का क्या कैसे होगा। लूजी बोलती है कोई बात नहीं, मैं दोनों का ख्याल रख लूँगी, अपने डैड का भी और साथ में हमारे नए बिजनेस का भी। सच में जब आपका प्यार सच्चा होना तो आपके लाइफ की कोई भी प्रॉब्लम बहुत बड़ी नहीं होती है। किस किस को ऐसा लगता है ज़रा कमेंट में करना।
अगले दिन से लिनन और लूजी दोनों अपने काम पे लग जाते हैं। लूजी ऑफिस भी सेट करवा रही थी और इधर अपने डैड का ख्याल भी रख रही थी, इस तरीके से जैसे कि उन्हें कुछ हुआ ही नहीं हो। काफ़ी मेहनत करके दोनों खुद ही अपना ऑफिस सेटअप कर रहे थे और साथ साथ में नाम भी डिसाइड कर रहे थे कि ऑफिस का नाम क्या रखना है। बीच बीच में लूजी अपना डबिंग भी करते रह रही थी, वो अपना प्रोजेक्ट तो नहीं छोड़ सकती थी ना। सब कुछ काफ़ी नॉर्मल चल रहा था। अगले दिन ये दोनों मस्त मस्त ड्रेस पहन करके अपने काम पर निकलते हैं। प्लान ये था कि जिस दिन लिनन का काम होता उस दिन लूजी उसकी सेक्रेटरी बनती और जिस दिन लूजी का काम होता उस दिन लिनन उसकी सेक्रेटरी बनती। तो लिनन इन्वेस्टमेंट करने का काम करता है, तो आज वो दोनों इन्वेस्टमेंट करने के लिए गए थे और लूजी उसकी सेक्रेटरी बन के गई थी। लिनन अपने लोगों से अपना सारा प्लान समझाता है, बात बात करता है। अब इन्वेस्टमेंट मिलेगा या नहीं ये तो स्टोरी में आगे ही पता चलेगा। इसके बाद वो लोग लूजी का काम कराने के लिए जाते हैं और लिनन उसका सेक्रेटरी बना था। हालांकि लिनन काफ़ी बहुत ही फेमस कंपनी में पहले काम कर चुका था, तब अगर लोग उसे ऐसे देखते तो उसका मजाक ज़रूर उड़ाते, इसीलिए वो फेस छुपा करके लूजी का सेक्रेटरी बन के गया था। लेकिन जिस बंदे से मिलने के लिए लूजी गई थी वो तो उसे देख करके पहचान ही जाता है, बेचारा लिनन। अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि जूतियान को एक पर्सन का कॉल आता है और जो उसने रिजी के लिए एप्लीकेशन बनाया था वो उसका एड एडवर्टाइजमेंट और कमर्शियलाइजेशन के लिए कॉल किया था, जैसे कि हमारे videos के लिए स्पॉन्सरशिप मिलती है ना, वैसे ही। अब क्या ये फेक था या रियल, जूतियान इसे एक्सेप्ट करेगा या नहीं, लूजी के डैड का क्या होगा, लेनन और लूजी के रिलेशनशिप का क्या होगा, ये सारी बातें जानेंगे हम लोग इस ड्रामा के नेक्स्ट पार्ट में। अगर ड्रामा अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना।